हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो के अंदर हम एक Intraday Trading strategy के बारे में बात करने वाले हैं और बहुत लोगों को इंट्राडे के अंदर Stock selection करने में बहुत ही दिक्कत आती है, तो उसका भी हम यहाँ पर आज सॉल्यूशन लेकर आए हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो इस सेटअप को यूज़ करने के लिए हमको यहाँ पर एक इंडिकेटर चाहिए जिसका नाम है HARSI, और ये इंडिकेटर आपको ट्रेडिंग व्यू के अंदर फ्री में मिल जाएगा। आपको इंडिकेटर के अंदर जाकर HARSI type कर देना है, ये इंडिकेटर आपको फ्री में मिल जाएगा। एंड इस इंडिकेटर का फोटो मैं आपको टेलीग्राम के अंदर डाल दूंगा, जिससे कि आपको इस इंडिकेटर को फाइंड करने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो जो भी लोग टेलीग्राम के अंदर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो टेलीग्राम की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से उसमें ज्वाइन हो सकते हो। बाय चांस लिंक काम नहीं करती है तो आप टेलीग्राम के अंदर जाकर Stock Setup ऑफिशियल नाम सर्च करोगे तो आप वहां से भी चैनल में ज्वाइन हो सकते हो। अभी हम इस इंडिकेटर के सेटिंग के अंदर आ जाते हैं, तो आप स्क्रीन के ऊपर इस इंडिकेटर का सेटिंग देख सकते हो। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर सिर्फ एक चेंजेस किया है। इनपुट के बाद हम यहाँ पर स्टाइल के अंदर आ जाता है। स्टाइल के अंदर मैंने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो ओवरबॉट जोन एंड जो ओवरसोल्ड जोन है उसका यहाँ पर कलर है वो मैंने यहाँ पर डार्क कर दिया है और यहाँ पर मैंने कुछ भी चेंजेस नहीं किया हुआ है। एंड इसके सेटिंग को चेंज करने के बाद आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट पर आना है एंड सेव ऐसे डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है और बाद में यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने एक ऐसा इंडिकेटर आ जाएगा एंड इसके अंदर आपको यहाँ पर हैकन ऐसी कैंडलस्टिक देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आपको यहाँ पर Stock selection कहाँ से करना है। तो आपको सिंपली नौ बजकर आठ मिनट को एनएसई के साइट पर आ जाना है। एनएसई के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर मार्केट डेटा पर क्लिक करना है। मार्केट डेटा के अंदर आपको प्री ओपन मार्केट पर क्लिक कर देना है। अगर आप चाहे तो आपको यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक के अंदर भी ट्रेड कर सकते हो। एंड आपको यहाँ पर लगता है कि मैं यहाँ पर एफ एन ओ के स्टॉक के अंदर ट्रेड करना चाहता हूँ तो आप यहाँ पर एफ एन ओ भी रख सकते हो। एंड अब बात करते हैं कि आपको इसमें से कौन सा स्टॉक सिलेक्ट करना है। तो इसके अंदर आपको advances and decline ratio check कर लेना है। जो भी यहाँ पर ज़्यादा होगा आपको वहाँ से स्टॉक को पिक करना है। और हम इस दिन की अगर बात करें तो इसके अंदर आपको डिक्लाइन रेशियो बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। तो हम यहाँ पर नीचे आएंगे और सबसे नीचे जो भी स्टॉक होगा हम उसको पिक कर लेंगे। तो यहाँ पर आखिरी में स्टॉक है पेट्रोनेट एंड मैं इसको यहाँ पर कॉपी करता हूँ एंड चार्ट के अंदर लगा देता हूँ। और इस सेटअप को यूज़ करने के लिए हम टाइम फ्रेम की अगर बात करें तो इसमें आपका टाइम फ्रेम फाइव मिनट का रहने वाला है। और हम यहाँ एंट्री की अगर बात करें तो जब ये हेकन आशी कैंडलस्टिक ग्रीन में से रेड में कन्वर्ट होती है तो आपको वहां पर अपनी एंट्री बना देनी है। तो इस पहले कैंडल के अंदर ही हेकन आशी कैंडलस्टिक रेड में कन्वर्ट हो जाती है। तो इस कैंडल के क्लोजिंग पर आपकी एंट्री होगी। और स्टॉप लॉस की बात करें तो इसमें आपका स्टॉप लॉस प्रीवियस वाला स्विंग हो जाएगा। बट यहाँ पर ये दिन की पहली कैंडल है तो इसका जो हाई है हम वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस डाल देंगे। एंड एग्जिट की अगर बात करें तो इस इंडिकेटर के अंदर आपको एक लाइन देखने को मिल जाएगी। ये लाइन जब यहाँ पर ये ओवरसोल्ड जोन के अंदर आ जाती है तो हमको वहाँ पर अपना एग्जिट कर देना है। तो आप नीचे की ओर देखें तो ये लाइन यहाँ पर ओवरसोल्ड जोन के अंदर आ चुकी है। तो इस ट्रेड के अंदर हमारी एंट्री यहाँ पर होगी एंड हमारा एग्जिट इस लेवल के आसपास यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये लाइन इस ओवरसोल्ड जोन के अंदर आ चुकी है। और जब ये लाइन ओवरसोल्ड जोन से बाहर जाती है और जो हेकेन आशी कैंडलस्टिक रेड में से ग्रीन में कन्वर्ट होती है तो आपको वहाँ पर फिर से अपनी एंट्री बना देनी है। अगर आप यहाँ पर और ट्रेड लेना चाहते हो तो अभी आप यहाँ पर ले सकते हो, बट मेरा आपको यहाँ पर सजेशन है कि आप दिन का एक या फिर दो ट्रेड ही ले और जितना हो सके उतना आपको यहाँ पर ओवर ट्रेडिंग से बचना है। और मैं यहाँ पर ड्राइंग को हटा देता हूँ। तो इस कैंडल के अंदर हेकेन आशी कैंडलस्टिक ग्रीन में से रेड में कन्वर्ट हो चुकी है। तो मैं इसके अंदर एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करता हूँ, तो इसी के क्लोजिंग पर मेरी एंट्री होगी। एंड स्टॉप लॉस की बात करें तो जो प्रीवियस वाला स्विंग है मैं वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस डाल दूंगा। एंड टारगेट के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि जब ये लाइन इस ओवरबोर्ड जोन के अंदर जाएगा तो हमें वहाँ पर अपना एग्जिट कर देना है। तो इस लेवल के आसपास हमारी एंट्री होगी एंड ये लाइन इस लेवल के आसपास इस ओवरबोर्ड जोन के अंदर आ चुकी है, तो यहाँ पर हमारा एग्जिट होगा। ये प्रीवियस वाला स्विंग हमारा स्टॉप लॉस होगा। और आपको इसके अंदर स्टॉक कैसे पिक करना है वो तो मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया है। और आप इसका एक और एग्जांपल देखें तो यहाँ पर जो हेकेन आशी कैंडलस्टिक ग्रीन में से रेड में कन्वर्ट होती है तो आपकी यहाँ पर एंट्री हो जाएगी। इस कैंडल के क्लोजिंग पर आपकी एंट्री होगी, ये प्रीवियस वाला स्विंग आपका स्टॉप लॉस होगा। तो ये वाला लेवल आपका स्टॉप लॉस, ये कैंडल आपकी एंट्री। और जब ये लाइन इस ओवरसोल्ड जोन के अंदर आती है तो आप वहाँ पर अपना एग्जिट कर सकते हैं। तो आप यहाँ कहीं पर अपना एग्जिट कर सकते थे एंड इसके अंदर आपको एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी मिल जाता। तो आई होप आपको यहाँ पर सारे पॉइंट समझ में आ गए होंगे। एंड इसके ऊपर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझको कमेंट बॉक्स में बता सकते हो या फिर टेलीग्राम के अंदर मुझे आप पर्सनल मैसेज भी कर सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही, जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so.